हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? सबसे पहले आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel StudyIQ IAS Hindi पर। मैं Manoj Kumar आपके साथ Indian Economy आज डिस्कस करूंगा। आज हम लोग लेक्चर नंबर 9 टर्मिनोमिक्स का जो सीरीज हमने स्टार्ट किया हुआ है उसका डिस्कस करेंगे। और अब तक हम लोगों ने 8 लेक्चर इसके डिस्कस किए हैं, जिसमें हम लोगों ने टॉपिक और उससे जुड़े हुए जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उन सभी को हमने डिटेल में डिस्कस किया है। और मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों के मैसेज भी आए हैं काफ़ी सारे बच्चों के मेरे पास पर्सनली और हर तरीके से कि आपको ये क्लास काफ़ी पसंद आई है। और ख़ासकर सीरियस स्टूडेंट जो रियली में अपना फ्यूचर 2024 में अच्छा देखना चाहते हैं या 2025 में देखना चाहते हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। बस इतना ही है कि आप लोग अपना जो कीमती समय है प्रॉपर तरीके से उस पर फोकस करते रहें और इसके हो सके तो अपने नोट्स भी बनाते रहें समय समय पर, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। तो चलिए आज हम लोग लेक्चर नंबर 9 अपना स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने टर्मिनोमिक्स की जो सीरीज हमने स्टार्ट की हुई है उसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। और आज दोस्तों हम लोग बात करेंगे कृषि बाजार के बारे में। पिछली क्लास में मैंने एक टॉपिक डिस्कस किया था बाजार की कीमत नीति के बारे में, कि आखिर बाजार में किसानों की वस्तुओं का जो मूल्य निर्धारण है वो कैसे किया जाता है, किस प्रकार से किया जाता है और क्यों किया जाता है। एमएसपी वगैरह के बारे में मैंने डिटेल में चर्चा की थी, ठीक है ना, कौन करता है, कैसे करता है, कितनी फसलों का होता है, उन सब के बारे में चर्चा की थी। आज हम बात करेंगे कि भारत की सरकार ने, भारत सरकार ने किसानों के लिए कितने प्रकार के कौन-कौन से बाजार चलाए हुए हैं जिससे कि किसानों को जो अपना उत्पादन होता है उसकी सही कीमत उसको मिल सके। ध्यान रखिएगा दोस्तों, किसान अन्नदाता है हमारा। हम जो कुछ भी सर्वाइव करते हैं वो खाने पीने के लिए जो कुछ पैदा करता है वो किसान करता है, उसका जितना भी योगदान का, कहा जाए वो कम ही है। हमारे लिए अन्न पैदा करके हम लोगों को उपलब्ध कराता है। लेकिन हम चाहते हैं, भारत सरकार भी चाहती है और किसान भी चाहते हैं कि उनको उनकी कीमत, सही कीमत मिल सके, ठीक है ना, और उनको मोटिवेशन भी मिल सके जिससे कि वो आगे और ज़्यादा अन्न पैदा करने में मोटिवेट अपने आप को फील कर सके, ठीक है ना। और हम ये भी चाहते हैं कि उपभोक्ता को उसकी सही कीमत के अंदर भी मिल जाए, यानी कि ऐसी स्थिति ना हो कि बहुत ज़्यादा कीमत हो कि हम खरीद ही ना पाएं, ठीक है ना। तो इसी पर्पज से आज हम लोग बात करेंगे कृषि बाजारों के बारे में, डिटेल में चर्चा करेंगे कि कितने प्रकार के कौन-कौन से कृषि बाजार हैं जहां से आपके UPSC के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप में से कई सारे बच्चों ने पूछा कि सर कृषि का टॉपिक काफी लंबा नहीं हो गया है क्या?
दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं है कृषि का टॉपिक लंबा हो भी गया है और लंबा और बड़ा टॉपिक है भी। UPSC के अगर किसी चैप्टर से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो पेपर उठा करके देखिएगा, आपके agriculture से काफी सारे क्वेश्चंस होते हैं, खासकर मेंस में तो बहुत ज्यादा होते हैं। और UPSC के प्री में प्री में भी क्वेश्चंस कम नहीं होते, ठीक ठाक क्वेश्चन होते हैं। और हर पहलू को हमें सही ढंग से पढ़ना भी तो जरूरी है। इसीलिए मैंने आराम से सभी टॉपिक को कवर करते हुए इसको आपको तैयार कराने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है ना। तो चलिए सभी लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। आप सभी लोग very good morning all of you. आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने प्रोग्राम में, टर्मिनोमिक्स की सीरीज में, आपके अपने चैनल पर StudyIQ IAS Hindi पर, ठीक है। तो आज हम लोग बात करेंगे कृषि बाजार के बारे में। तो यहां पर सबसे पहले देखिए, कृषि बाजार जो हैं भारत में दो प्रकार के कृषि बाजार हैं। एक ऑफलाइन मार्केट है और दूसरा आपका ऑनलाइन है। अब चूंकि डिजिटल दुनिया हो चुकी है तो स्वाभाविक सी बात है भारत सरकार ने भी कोशिश की है कि हम ऑनलाइन व्यवस्था को शुरू करें, ठीक है ना। तो इसमें देखेंगे जो ऑफलाइन हैं, जो अब तक चले आ रहे थे, उनमें आपके तीन बाजार प्रत्यक्ष तौर पर आपको दिखाई देते हैं। एक एपीएमसी बाजार, दूसरे सहकारी बाजार और तीसरे प्रत्यक्ष बाजार। एपीएमसी बाजार आप लोग जानते होंगे, अच्छे तरीके से समझते होंगे, ध्यान रखना, लेकिन इसका नाम सुना है नहीं सुना मैं नहीं कह सकता, ठीक है। ये जो हुए ये आपके अपने प्रत्येक शहर में जो मंडियां होती हैं, मंडियां, उनको कहते हैं APMC, agriculture produce market committee. ध्यान रखिएगा, यानी कि मार्केट कमेटी, मंडी समिति जिन बाजारों को संचालित करती है उनको मंडियां कहते हैं। तो ये आपके शहर में पाई जाने वाली सब्जी मंडी है, फल फूल मंडी है, गल्ला मंडी है, ठीक है ना, मांस मछली की मंडी है, जो सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त होती है वो यही है। सहकारी बाजार आपके निजी क्षेत्र और कहा जाए कि सरकार के रजिस्ट्रेशन के माध्यम से संचालित होती है। सरकार इसमें अपना एक सपोर्ट देती है, लेकिन चलाती आपकी सहकारी कमेटी है। और प्रत्यक्ष बाजार, ध्यान रखना, ये बाजार वो बाजार हैं जिन्हें किसान सीधे चलाते हैं, यानी किसान ही चलाते हैं, बीच में कोई भी सोचिए सहकार या सरकार या मंडी समिति नहीं होती। ये प्रत्यक्ष बाजार होते हैं, किसानों के द्वारा संचालित, ध्यान रखिएगा। ओके, मैं एक एक करके सबको डिस्कस करूंगा, बस बता रहा हूं कि इसमें क्या क्या है।
ऑनलाइन में देखा जाए तो आपका एक प्रोजेक्ट सरकार ने शुरू किया था आपके 2016 में, अगर ध्यान हो तो, आपका ई नैम परियोजना, इलेक्ट्रॉनिक नेशनल agriculture मार्केट, यानी पूरे भारत का एक राष्ट्रीय बाजार इलेक्ट्रॉनिकली यानी डिजिटल एक बाजार सरकार ने शुरू किया, ई नैम। और यह है आपका वायदा बाजार, जिसे हम फॉरवर्ड मार्केट कहते हैं, ध्यान रखना। इसमें जनरली आते हैं कमोडिटी एक्सचेंज, यानी कि वस्तुओं का अदला बदली जहां होती है, कमोडिटी एक्सचेंज, इसमें यह शामिल होते हैं। लेकिन इसमें ध्यान रखिएगा, कमोडिटी एक्सचेंज में हल्का सा हिंट कर रहा हूं, कमोडिटी एक्सचेंज में आपका जो लेन देन होता है वो तुरंत नहीं होता। वायदा बाजार है, वायदे के साथ होगा और वायदा हमेशा भविष्य के लिए होता है दोस्तों, ठीक है ना। तो इसमें जो कुछ भी लेन देन होगा, शर्तें आज तय कर ली जाएंगी और लेन देन भविष्य में होगा, ठीक है ना। तो इनके बारे में एक एक करके सभी डिटेल हम चर्चा करेंगे और इन सभी टॉपिक से कभी भी कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है और आए हुए हैं, ध्यान रखिएगा। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं एपीएमसी बाजार के बारे में। ध्यान रखना, एपीएमसी बाजार या मंडी समिति का बाजार कहते हैं, agriculture प्रोड्यूस मार्केट कमेटी। ध्यान रखना, इस बाजार का गठन जो हुआ था, ध्यान रखना, इनको हम कहते हैं मंडी समिति का बाजार, मंडी समिति का बाजार कहते हैं, और ये लगभग प्रत्येक शहर में होता है। ओके, ध्यान रखना, इसका जो गठन हुआ था, सबसे पहले इसकी शुरुआत कब से हुई? इसकी शुरुआत हुई थी 1956 से। एक आपका अधिनियम बनाया गया था एपीएमसी एक्ट, ध्यान रखना, कृषि उत्पाद बाजार कमेटी अधिनियम, कृषि उत्पाद बाजार कमेटी या समिति अधिनियम, ध्यान रखिएगा, यह 1956 में अधिनियम बनाया गया था। और इस अधिनियम के माध्यम से, ध्यान रखना, अधिनियम हमेशा संसद बनाती है, केंद्र सरकार बनाती है, और इस अधिनियम के माध्यम से, यहीं पर पॉइंट याद रख लीजिएगा दोस्तों, इस अधिनियम के द्वारा इन बाजारों को चलाने की जिम्मेदारी राज्य सरकार को दे दी गई, यानी कि इन बाजारों का संचालन कौन करेगा? बाजारों का संचालन, ध्यान रख लीजिएगा, कौन करेगा? राज्य करेंगे।
क्लियर है? नंबर एक। नंबर टू, प्रत्येक जिले में एक बाजार होगा। क्या होगा? प्रत्येक जिले में कम से कम एक बाजार होगा। यह उस समय की बात है, क्योंकि उस समय जो जिला होता था वही मुख्य शहर भी होता था। अब कंडीशन यह है कि एक जिले में कई सारे शहर हो गए हैं, तो इनकी संख्या भी बढ़ गई है, ध्यान रखना। अब बात आती है इसका उद्देश्य क्या होगा, आखिर यह बनाया क्यों गया। इसका उद्देश्य यहां पर ध्यान रखेगा। इसके जो उद्देश्य हैं वो है किसानों को मूलभूत सुविधा उपलब्ध कराना, ध्यान रखना, किसानों को को एक बाजार उपलब्ध कराना, बाजार उपलब्ध कराना, नंबर एक। नंबर दो, किसानों को वहां पर मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराना। बेचने को तो वो सड़क के किनारे भी बेच सकते हैं, ध्यान रखिएगा, बेचने को तो अपना सामान सड़क के किनारे भी बेच सकते हैं, लेकिन बारिश आई तो कौन कर देखेगा, कहां जाएंगे? अगर उनका सामान नहीं बिका तो क्या होगा? मेरी बात समझिएगा, कुछ भी हो सकता है। तो एक जगह उन्होंने बनाई, उस जगह के साथ साथ वहां पर क्या किया, प्रॉपर तरीके से उनको सुविधाएं दी जाएगी, प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा, टीन शेड लगाए जाएंगे, उनको जरूरी चीजें दी जाएंगी, ये सारी चीजें होंगी, ठीक। और क्या होगा इसका उद्देश्य? इसका उद्देश्य होगा वहां पर आधारभूत ढांचा विकसित करना, आधारभूत ढांचा का विकास, यानी कि उनके रुकने की व्यवस्था करना, ठीक है ना, उनके पीने की व्यवस्था करना, पीने के पानी की उपलब्धता, ये सारी चीजें जो बेसिक जरूरतें होती है वो सारी चीजें। और सबसे बड़ी चीज यहां पर ध्यान रखिएगा, एक जो सबसे बड़ी चीज है कि यहां पर जो आपके कमीशन एजेंट होते हैं उनको लाइसेंस प्रदान करना, ध्यान रखना, क्योंकि उनके बिना आप कुछ नहीं कर सकते। कमीशन एजेंटों को लाइसेंस देना, लाइसेंस देना। आप इन बाजार में जाएंगे तो बिना कमीशन एजेंट के आप अपना कोई भी वस्तु बेच नहीं सकते, संभव नहीं है, क्योंकि वही आपकी इस वस्तु की सही कीमत भी दिलवाएंगे। अगर कोई खरीदने को तैयार ना हो तो वही खरीदेंगे, अपने पास रखेंगे, फिर किसी और को बेच देंगे। हर सब्जी मंडी में, हर अनाज मंडी में, हर जगह पर ये कमीशन एजेंट होते हैं। अगर किसान का माल नहीं बिक रहा है, कोई डायरेक्ट नहीं ले रहा है, तो सोचिएगा ये खुद ही लेते हैं। अनाज मंडी में तो यही लेते हैं, फल सब्जी मंडी में हमारे तुम्हारे जैसे लोग पहुंच भी जाते हैं, ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर बाई चांस वो भी लेने को तैयार ना हुए, हम जैसे लोग भी लेने को तैयार ना हुए, तो, तो यही लोग खरीद करके अपने पास रखते हैं, फिर उसको दूसरों को सप्लाई करते हैं। ये कमीशन एजेंट होते हैं, इनको लाइसेंस देना, ध्यान रखिएगा।
तो ये इनके विशेष उद्देश्य थे जो उस समय बनाया गया, लेकिन इसमें समय के साथ कुछ समस्याएं आती चली गई, ध्यान रखना। और वो समस्याएं क्या थी? समस्याएं ये थी कि किसानों का यहां पर शोषण होता रहा बहुत अच्छे तरीके से, ध्यान रखिएगा। तो यहीं पर मैं डिस्कस कर रहा हूं, उसको आप समझिएगा। यहां पर इस एपीएमसी बाजार में किसानों का शोषण हुआ समय के साथ में, किसानों का शोषण हुआ, ठीक है ना। कैसे हुआ वो देखिएगा। किसानों का शोषण हुआ उनका, जब वो एंट्री करते हैं तो एंट्री फीस लेते हैं, सोचिएगा, जबकि होनी नहीं चाहिए थी, एंट्री फीस लेते हैं। सोचिएगा, उनसे तुलाई का पैसा लेते हैं, उनसे छटाई का पैसा लेते हैं, उनसे सोचिएगा कि आपके लदान का पैसा लेते हैं, उतरा उतारे उतारने का पैसा लेते हैं, लदान का और उतारने का पैसा लेते हैं, उतारने का पैसा, हर चीज का पैसा वो लेते हैं। और तो और ध्यान रखिएगा, यहां पर कमीशन एजेंट जो होते हैं, एजेंट भी शोषण करते हैं, क्योंकि ये सब कैसे होते हैं, ये सब आपस में मिले हुए होते हैं। अगर एक व्यक्ति में, सोचिए, एक कमीशन एजेंट ने अगर उसका कीमत इतनी तय कर दी तो दूसरा उससे 10-20 रुपए ज्यादा बताएगा, फिर कोई नहीं बताएगा। उसी पैसे के आसपास ही सभी के सभी क्या करेंगे, खरीदेंगे। तो मेरी बात समझिएगा। तो कहने का मतलब यह है कि यहां पर आपसे एंट्री फीस ले ली जाती है, ये रही, आपसे तुलाई का पैसा लिया जाता है, आपसे छटाई का पैसा लिया जाता है, लदान और उतारने का पैसा लिया जाता है, लोडिंग अनलोडिंग का पैसा लिया जाता है। कमीशन एजेंट भी शोषण करते हैं क्योंकि आपस में मिलकर के आपकी वस्तु को जबरदस्ती वो खरीद लेते हैं, और नहीं खरीदने दोगे उस रेट पर तो आपका माल मंडी में बिकने नहीं देंगे किसी सूरत में। तो ये इनका शोषण होता था। इसीलिए क्या हुआ बाद में 2003 में जाकर के, ध्यान रखना, इसीलिए ध्यान रखिएगा, इसीलिए 2003 में इस अधिनियम में संशोधन किया गया। क्या किया गया? अधिनियम में संशोधन कि भाई इस कानून को थोड़ा सा बदलिए, संशोधन किया गया। और इस तरीके से एक नया, ध्यान रखिएगा, कानून बना, मॉडल एपीएमसी एक्ट कहते हैं 2003 में। क्या हो गया? मॉडल एपीएमसी एक्ट 2003। ध्यान रखिए, क्वेश्चन इनमें से किसी से भी पूछा जा सकता है, ध्यान रखना, ओके। इनमें से किसी से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है किसी भी टॉपिक से, चाहे पुराने वाले अधिनियम से और चाहे नए वाले अधिनियम से, ठीक है ना। और जो पॉइंट मैं लिखा रहा हूं दोस्तों, ध्यान रखिएगा, उन्हीं पॉइंट को सीधे सीधे दे दिया जाएगा और बताइए इनमें से कौन कौन से प्रावधान सही हैं, कौन कौन से प्रावधान गलत हैं, ध्यान रखना। इसके अंतर्गत अगर आप देखेंगे तो यहां पर देखिएगा, मैं आपको देखने की कोशिश कीजिए कि इसमें क्या क्या हुआ। इसमें इन्होंने इस एक्ट में पहला प्रावधान तो यह किया कि इसमें अब तक स्थानीय सरकार नहीं थी, इसमें अब उन्होंने स्थानीय सरकार को शामिल किया। जो लोकल गवर्नमेंट है, नगर पालिका, नगर पंचायत, उसको शामिल किया, स्थानीय सरकार को इसमें शामिल किया, ध्यान रखना। दूसरा उन्होंने क्या किया, दूसरा इसमें उन्होंने किया कि विशेष वस्तु के लिए अलग अलग बाजार, यानी कि अलग अलग वस्तुओं के अलग अलग बाजार बनाए। बोले कि अलग अलग वस्तुओं का अलग अलग बाजार होना चाहिए, एक ही बाजार में नहीं होना चाहिए। यानी कि इससे पहले क्या होता था, एक ही बाजार में सब कुछ होता था, फल फूल सब्जी वगैरह सब एक ही बाजार में, अनाज वगैरह ये सब सब। अब क्या कर दिया कि 2003 के बाद नया कानून बनाया गया कि भाई फलों का मार्केट अलग, सब्जी का मार्केट अलग, अनाज का मार्केट अलग, मांस मछली का मार्केट अलग, ये सब कुछ अलग अलग कर दिया, ठीक है ना। तीसरा इसमें एक प्रावधान और किया गया, वो किया गया कि किसानों को अपने उत्पाद की बिक्री कहीं भी करने का अधिकार, यानी कि किसानों को अपने उत्पाद कहीं भी बेचने का अधिकार, बेचने का अधिकार हुआ, समझ लीजिएगा। चलिए, तो ये इनको अधिकार यहां पर मिला। दूसरा इसमें एक चीज और भी क्या प्रावधान किया गया उसको भी देख लीजिएगा। इसमें आपका एक प्रावधान और भी किया गया कि अनुबंध कृषि को भी अनुमति दे दी गई कि अगर कोई भी व्यक्ति किसानों से अनुबंधित कृषि करना चाहता है तो वो भी कर सकता है। अनुबंधित कृषि को अनुमति दे दी गई।
ध्यान रखिएगा, यानी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, आपको जो चाहिए, जैसा चाहिए, जितना उत्पादन चाहिए, हमसे डायरेक्ट बात कर लीजिए, किसान उसको उगा करके देगा। ये इस एक्ट के अंतर्गत ही सब कुछ इसमें शामिल हो गया, ठीक है ना। तो ये कुछ विशेष चीजें इसमें करने की कोशिश की गई इसके अंतर्गत। तो ध्यान रखिएगा, इसमें एक स्थानीय सरकार शामिल की गई, दूसरा अलग-अलग वस्तुओं के लिए अलग-अलग बाजार बनाए गए, तीसरा किसानों को अपने उत्पादों को कहीं भी बेचने का अधिकार दे दिया गया, और चौथा आपका अनुबंधित कृषि को भी इसमें शामिल कर लिया गया। ये इसमें कंसेप्ट आए। लेकिन समय के साथ में कुछ और भी चीजें बदली, ध्यान रखिएगा। और जब समय चीजें बदली तो यहीं पर एक पॉइंट और नोट कर सकते हैं, देख सकते हैं, और वो है आपका 2017। ध्यान रखिएगा 2017, 2017 में एक कमेटी गठित की गई थी, उसका नाम था दलवाई समिति। कौन सी? दलवाई समिति का गठन किया गया। ये रहा, दलवाई समिति का गठन किया गया। और दलवाई समिति का गठन किस लिए हुआ था? ये दलवाई समिति का गठन किया गया था इसलिए कि वो किसानों की आय को दुगना कर सके, किसानों की आय को बढ़ा सके, ठीक है ना। और उसी पर्पस से इन्होंने अपनी एक सिफारिश दी। क्या दी? अपनी एक सिफारिश प्रस्तुत की। और उस सिफारिश के आधार पर सोचिएगा एक नया बाजार बनाया गया, उसको देख लीजिएगा। इससे हम कहते हैं A P L M, A P L M बाजार, agriculture produce and livestock market. ध्यान रखना, agriculture produce and livestock market, ये रहा। लिवस्टॉक का मतलब जानते हैं? पशु, कृषि उत्पाद एवं जो आपके पशु होते हैं उनका बाजार बनाया गया। और इसमें उन्होंने जो सिफारिश दी और इसको लागू किया गया, इसके अंतर्गत ये कहा गया कि किसानों को अपना माल कहीं भी बेचने की स्वतंत्रता होनी चाहिए, ठीक है ना। और किसी को भी वो प्रत्यक्ष रूप से बेच सकता है, ये भी होना चाहिए। तीसरा, इसमें प्राइवेट जो आपके कहा जाए मार्केटिंग यार्ड होते हैं उनकी भी अनुमति होनी चाहिए। तो उसमें दो तीन सिफारिशों की उनमें बात कही उन्होंने। किस किस की बात कही? नंबर एक, पहली उन्होंने कहा कि किसानों को अपने उत्पाद कहीं भी बेचने की अनुमति हो। जो पहले भी था वो फिर उन्होंने कहा किसानों को अपने उत्पाद कहीं भी बेचने की अनुमति की अनुमति हो। पहले भी चली आ रही थी यही बात, लेकिन उनको प्रॉपर तरीके से परमिशन मिल नहीं पा रही थी। कानून बनाया गया था लेकिन लागू ढंग से हो नहीं पा रहा था, ठीक है ना। नंबर टू, किसानों को अपना अपने उत्पाद प्रत्यक्ष रूप से बेचने की अनुमति हो। प्रत्यक्ष रूप से यानी किसी को भी, कहीं भी और किसी को भी, ध्यान रखिएगा, बेचने की अनुमति। तीसरा इसमें कहा कि निजी क्षेत्र को इसमें निजी क्षेत्र को इसमें शामिल करना चाहिए। और इसमें क्या होना चाहिए निजी क्षेत्र के लिए? निजी क्षेत्र को मार्केटिंग यार्ड जो होते हैं, जो छोटे-छोटे मार्केट बनते हैं, उनका पूरा स्ट्रक्चर होता है, उनको उनको बनाने का मौका देना चाहिए। यानी कि हम कह सकते हैं कि निजी क्षेत्र को मार्केटिंग यार्ड निर्माण का मौका देना चाहिए, का मौका, जिससे कि निजी निवेश इसमें बढ़ सके, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। और चौथा इसमें क्या होना चाहिए? कृषि स्टार्टअप को बढ़ावा देना चाहिए। जैसे आपका बहुत सारे स्टार्टअप खुल रहे हैं ना, उस तरह का कृषि का भी स्टार्टअप को बढ़ावा देना चाहिए। किसी भी तरीके का कृषि को लेकर के कुछ नया इनोवेटिव आइडिया लाना चाहते हैं तो लेकर के आइए, इन सबको बढ़ावा दीजिए। तो ये आपके चार पांच प्रमुख उन्होंने सुधार बताए थे, सारी चीजें की थी, ध्यान रखिएगा। और इन्होंने ही कहा था कि एक पूरा का पूरा एक राष्ट्रीय बाजार होना चाहिए सही मायने में, छोटे-छोटे बाजारों को आपस में कनेक्ट करना चाहिए। तो ये इन्होंने सिफारिश की थी। क्लियर हो गया? तो 2017 में दलवाई कमेटी की सिफारिश आई, सारी चीजें हुई, ठीक। ये एपीएलएम का प्रोविजन है, इनको पॉइंट चार पॉइंट को याद रखिएगा। हो सकता है कि आपसे यही चार पॉइंट आपसे पूछ लिए जाएं कि कौन-कौन से सही हैं, कौन-कौन से गलत हैं। एवरीबॉडी इट इज क्लियर? देखिए अच्छी तरीके से कवर करने की कोशिश कीजिए। मैं अब देखो बार-बार मैं आप लोगों से कहता हूं कि मैं सिर्फ पढ़ा सकता हूं, मनोरंजन कराना इकोनॉमी के सब्जेक्ट में पॉसिबल नहीं है और ना जरूरत है, ठीक है ना। कभी मौका मिलेगा तो आप लोगों के साथ में लाइव क्लास भी डिस्कस करेंगे, तब आपसे हर तरीके की बातचीत भी करेंगे। हाल फिलहाल पढ़ लीजिए, ठीक है।
तो ये हुआ दलवाई समिति की सिफारिश हो गई। इससे पहले आपका क्या था, मॉडल एपीएमसी एक्ट था, उसके चार पॉइंट। उससे पहले एपीएमसी बाजार की विशेषताएं, किस तरीके से उन्होंने शोषण किया वो मैंने आपको बता दिया, और उससे पहले एपीएमसी बाजार पूरा का पूरा। तो चार पॉइंट में मैंने आपको पूरा का पूरा डिस्कस कर दिया। एपीएमसी बाजार कब बना, उसकी विशेषताएं क्या थी, एपीएमसी बाजार में किसानों का शोषण कैसे हो रहा था, फिर 2003 में संशोधन किया गया और तो नया मॉडल एपीएमसी एक्ट आया, ठीक, और उसके बाद में 2017 का एपीएलएम मार्केट का कंसेप्ट आया। क्लियर? अब कहोगे कि सर वर्तमान में कितने एपीएमसी बाजार हैं, लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि वर्तमान में 2477 एपीएमसी बाजार हैं। कितने हैं ध्यान रखना, अगर यहीं पर कहीं नोट करना चाहते हैं तो आप लोग नोट कर सकते हैं। वर्तमान में 2477 एपीएमसी बाजार हैं, ये वर्तमान में है। क्लियर एवरीबॉडी, याद रहेगा, ध्यान रखिएगा। अब इसी चीज को आगे बढ़ाते हुए आपकी सरकार ने एक काम और कर दिया, और वो काम ये कर दिया कि इनको इलेक्ट्रॉनिक कली ई प्लेटफॉर्म से जोड़ने की कोशिश कर दी। तो यहीं पर ध्यान रखिएगा, यहीं पर क्या हो गया, यहीं पर भारत सरकार ने एक परियोजना और शुरू कर दी, ई नेम परियोजना, राष्ट्रीय कृषि बाजार। ध्यान रखना, ई राष्ट्रीय कृषि बाजार, इसको शुरू कर दिया, ध्यान रखिएगा। अब ये क्या है, ये क्या है उससे पहले कुछ चीज यहां पर आप समझ लीजिए। यह शुरू किया गया था आपका 14 अप्रैल 2016 को, 14 अप्रैल 2016 को इसको शुरू किया गया। ये है क्या, इस ये है आपका पूरे भारत का, संपूर्ण भारत का एक राष्ट्रीय बाजार है, ये राष्ट्रीय कृषि बाजार है, पूरे भारत का एक राष्ट्रीय बाजार। अब तक सभी जब बाजार थे, जो मंडी समितियां थीं, वो सब हर राज्य की, हर शहर की अलग-अलग थी, आपस में जुड़ी हुई नहीं थी। ज्यादा से ज्यादा एक राज्य की मंडियां आपस में जुड़ी हो सकती हैं, लेकिन थी नहीं। इसीलिए हर मंडी का रेट अलग-अलग होता था, हर वस्तु का रेट अलग-अलग होता था। सोचिएगा, दिल्ली की मंडी में सोचिए कोई अलग मंडी है, वहां की अलग मंडी है, अलग-अलग मंडियों के अलग-अलग रेट हो सकते थे। आपके शहर में, आपके जिले में कई सारी मंडियां हो सकती हैं, उनके रेट अलग-अलग हो सकते थे।
ध्यान रखिएगा। इसीलिए सरकार ने क्या किया कि पूरे भारत की एक मंडी बनाने की कोशिश की, ये रही। और इसमें किया क्या था, इसमें जो प्रयास किया गया, प्रयास ये था कि सभी एपीएमसी बाजारों को, को आपस में जोड़ने की योजना है, जोड़ने की योजना ये रही। सभी एपीएमसी यानी जितनी भी सभी मंडियां हैं उन सबको आपस में इंटरकनेक्ट कर देना है, ध्यान रखिएगा, ओके। लेकिन बात आती है आखिर क्यों, क्या जरूरत है, उसके पीछे रीजन है, ध्यान रखना। आखिर क्यों, यहीं पर समझिएगा। हम चाहते हैं कि पूरे देश का जो कीमत है वो एक जैसी रहे, ध्यान ध्यान रखिएगा। पूरे देश में, पूरे देश में एक जैसी कीमत प्रणाली हो, ठीक है ना। दूसरा, किसानों की जो पहुंच है, किसानों की पहुंच कैसी होनी चाहिए, सभी मंडियों तक होनी चाहिए, ठीक है ना। किसानों के उत्पाद की सही कीमत मिलनी चाहिए, सही कीमत मिले। अब कहोगे सही कीमत कैसे मिलेगी? अरे भाई, जब किसान को बाजार का लिंक नहीं पता है, कहीं की जानकारी नहीं है, किस मंडी में क्या रेट चल रहे हैं, तो वो मजबूरी में अपने पास की मंडी में ही बेचता है ना, है कि नहीं? जब पास की मंडी में बेचता है तो जिस रेट में बिकेगा उसी रेट में बेचेगा। अगर उसे पता चल जाए कि उस राज्य की मंडी में, उस राज्य में इस ये रेट चल रहे हैं और उसको दिखाई दे रहा है किसमें, कंप्यूटर पर सामने दिखाई दे रहा है कंप्यूटर पर, तो बेटर तरीके से उसको एक्सप्लोर कर सकता है। अब सर किस, अब कहोगे सर किसान इतनी दूर कहाँ जाने लगा? किसान नहीं जा रहा, लेकिन चार छह आठ दस किसान या बड़े किसान मिलकर के छोटे छोटे किसानों का मान इकट्ठा करके या उनका खरीद करके उनको खुद तो पहुंचा सकते हैं, है कि नहीं? और ये काम बहुत सारे लोग करते हैं। जो कुछ बड़े किसान हो जाते हैं वो छोटे मोटे किसानों का माल खरीद लेते हैं, लेकिन जब छोटे किसान को भी ये पता चल जाता है कि उस रेट में वहां पर मंडी में माल ज्यादा है, तो जो बड़ा किसान मुझसे माल खरीद रहा है उससे बार्गेन करेगा कि नहीं करेगा? बोले कि लाला जी सिंह साहब यहाँ के मंडी के हिसाब से रेट नहीं देंगे, रेट वहां पर इतना चल रहा है, आप दे रहे हो तो ठीक है, नहीं तो हम दूसरे से बात कर लेंगे। क्योंकि जो सिंह साहब हैं, ध्यान रखना, वो अपनी लोकल मंडी में बेचने नहीं जा रहे थे, वो सबका माल इकट्ठा करके कलकत्ता मंडी जा रहे थे या बंबई की मंडी जा रहे थे या हैदराबाद की मंडी जा रहे थे, ठीक है ना। जब वहां लेके जाओगे तो कीमत ज़्यादा मिलेगी, तो किसानों को भी कीमत ज़्यादा देनी पड़ेगी, क्योंकि उसने भी दिखा दिया किसान ने कि ये रेट चल रहा है लाला जी, ये देख लो। तो इससे इसकी किसान की इनकम बढ़ सकती है। और क्या क्या फायदे हैं, और फायदे समझ लीजिए इसके, और क्या क्या फायदे हैं। अन्य कार्य, अन्य कारण क्या है कि इसको बनाने के अन्य कारण, अन्य कारण देखेंगे तो आपका एक ही जगह पर आपका क्या लिया जाएगा, मार्केट की फीस ली जाएगी एक ही बार। ध्यान रखिएगा, एक ही बार और एक ही जगह पर बाजार की फीस ली जाएगी। सरकार फीस तो लेगी लेकिन एक ही जगह। अब अब आपको आपको हर जगह पर अलग अलग नहीं देनी पड़ेगी, समझिएगा, चाहे खरीदने वाला हो और चाहे बेचने वाला हो, ध्यान रखना। दूसरी चीज, अब आपको ऑल इंडिया लेवल का क्या मिलेगा, अखिल भारतीय लेवल का स्तर का क्या मिलेगा, लाइसेंस मिलेगा। किसी को लाइसेंस चाहिए तो आपकी आपकी आसपास की मंडी के लिए नहीं मिलेगा, पूरे भारत का लाइसेंस मिलेगा, ऑल इंडिया लाइसेंस मिलेगा। अब इसका मतलब क्या हो गया, वो किसी भी मंडी के लिए व्यापार कर सकता है जो लाइसेंस लेने वाला है। वो जरूरी नहीं है कि आपके शहर की मंडी में ही काम करे, वो ऑल इंडिया किसी भी मंडी में काम कर सकता है, ठीक है ना। और सारा कुछ लेन देन क्या होगा, सारा कुछ लेन देन जितना भी होगा वो सब ऑनलाइन होगा। अब कहोगे सर माल कैसे पहुंचेगा? माल तो जैसे ही आपका पहुंचेगा आपकी बातचीत हो जाएगी, या तो आप लदवा देंगे तो पेमेंट आप करेंगे, या वो लदवा देगा तो वो पेमेंट करेगा, वो आपस में बातचीत हो जाएगी, कौन कौन इसका पेमेंट करेगा ट्रक का भाड़े का, वो कंपनी बैठ के बातचीत कर ली जाएगी, कौन क्या करेगा कैसे करेगा। इसमें मंडी में माल ले जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बात समझ गए। या मंडी में जो लेके जा रहा है वो सीधा वहां पर पहुंचा देगा, भैया मंडी का रेट है, ठीक है हम आ रहे हैं, ये रहा, हमने वहीं पर आपको सेल आउट कर दिया, हम पहुंचा देंगे माल। ये कंसेप्ट है। लेकिन कम से कम बाजार की कीमतें तो पता चल गई ना प्रॉपर तरीके से। तो ये इसका कंसेप्ट है, ध्यान रखना। और वर्तमान की स्थिति क्या है इसमें, वर्तमान की स्थिति यह है कि आपके जो 2744 के आसपास जो एपीएमसी मार्केट थे उनमें से लगभग सोचिएगा 1260 एपीएमसी बाजार अब तक सोचिए इस परियोजना में जुड़ चुके हैं।
सोचिएगा, वर्तमान में लगभग इतने बाजार आपके जुड़ चुके हैं। यस, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। तो पूरे के पूरे देश का एक कॉमन मार्केट हो गया, ठीक है ना, सबके लिए एक जैसा बाजार मिल गया, सबको एक जैसा लाइसेंस मिल गया, ठीक है ना। इससे क्या हुआ, सप्लाई व्यवस्था अच्छी हो गई, किसान की आमदनी बढ़ गई। ये इसका कंसेप्ट था। मेरी बात क्लियर कि नहीं एवरीबॉडी? तो ये है आपका सारा का सारा कंसेप्ट। इसमें प्रत्यक्ष बाजार, सॉरी आपके एपीएमसी बाजार और एपीएमसी बाजार से जुड़ा हुआ ई-नेम परियोजना। अब इन पॉइंट को आप लोग याद कर लीजिए, इन्हीं से आपके UPSC और स्टेट पीएससी के कोई भी किसी भी तरह के क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं, किसी भी तरह के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? ध्यान रखना, पढ़िए ढंग से पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, सारे पॉइंट पढ़िए, नहीं तो आधे अधूरे मन से बिल्कुल मत पढ़िए। उससे बढ़िया है कि बैठ करके बेटा जाकर के फिल्म देख लीजिए, और जब पढ़िए तो ढंग से पढ़िए। मेरी क्लास में मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग जितने प्रेजेंट रहते हैं वो सब सीरियसली पढ़ने वाले लोग हैं। एक दो को छोड़ दिया जाए तो वो तो खैर मनोरंजन करने आते हैं, कोई समस्या नहीं है, और वो होना भी चाहिए। क्लास में एक आध दो जॉनी जॉनी लीवर टाइप का कुछ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? वो कोई राजपाल यादव भी होगा, कोई जॉनी लीवर भी होगा, कोई कुछ भी होगा, लेकिन हीरो हीरो होता है, एक्ट्रेस एक्ट्रेस होती है, बाकी मैन करेक्टर मैन करेक्टर होते हैं। तो आप समझदार हैं, आपस में समझ लीजिए इस चीज को, ठीक है, क्लियर? चलिए अब यहां पर देखिएगा एक चीज आप लोगों के लिए कि यदि आप इसी पैटर्न पर हमारे साथ एक रणनीति के तहत अपनी सफलता को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो हमारा जो बैच है 23 अक्टूबर से शुरू हो रहा है, दो दिन बाद, ध्यान रखिएगा, उस बैच को ज्वाइन करिए मॉर्निंग में, सुबह 8 बजे मॉर्निंग बैच है, 23 तारीख से शुरू हो रहा है। Batch number 2, batch number 1 already आपका इवनिंग में स्टार्ट हो चुका है, 6 बजे वाला बैच क्लोज हो चुका है, ठीक है ना। और ये बैच जो है आपके तीन तरह का है, तीन अलग अलग तरह का। सिल्वर 18 महीने का, गोल्ड 30 महीने का, प्लेटिनम 42 महीने का, यानी कि 1.5 साल का, 2.5 साल का, 3.5 साल के ये बैच है। और खास बात क्या है, ये हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश तीनों लैंग्वेज में है। इनमें जो प्लान किया गया है वो आपके जैसे जैसे जिसको 2025 में एग्जाम देना है, 2026 में देना है, 2027 में देना है, उसी के अनुसार ही सोचिएगा रणनीति बनाई गई है, उसी के अनुसार पूरा का पूरा प्लान बनाया गया है कि आपको आपकी सफलता तक पहुंचाया जाए अच्छे तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से। मेरी बात समझना, ठीक है ना। और जब पहुंचाने की बात आती है तो फिर एक प्रॉपर प्लान चाहिए, एक प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, जो लगातार हम आप लोगों को बोलते रहते हैं, लगातार बोलते हैं।
कि जुड़िए, अच्छे से जुड़िए, सिस्टमेटिक तरीके से काम करिए, क्योंकि बिना सिस्टमेटिक काम के, बिना पूरे मन के ये संभव नहीं हो पाता है, ठीक है ना। और फीस भी कोई ज्यादा नहीं रखी आप लोगों के लिए, ध्यान रखना, फीस भी बहुत नॉमिनल है। सोचिएगा, इसकी फीस जो है मात्र आपकी तेईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये, इसकी आपकी सोचिए छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये और इसकी आपकी उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये फीस है। लेकिन इसके लिए आपको कोड यूज करना पड़ेगा एम के लाइव। बहुत लिमिटेड फीस रखी गई है। सोचिए साढ़े तीन साल के लिए मात्र तीस हजार रुपये फीस है, जस्ट ओनली, पूरे तीन साल के लिए, जब तक आप सफलता सुनिश्चित नहीं हो पा रही आपकी। और तीन साल में आपका सोचिए सिलेबस किस तरीके से आगे बढ़ेगा, प्रॉपर तरीके से, पहले बेसिक, फिर एडवांस और फिर आपका एनरिचमेंट, प्रॉपर तरीके से, ये सारी चीजें हैं। तो अभी भी देर नहीं हुई है, आराम से कर लीजिए, जल्दी ज्वाइन करिए। तेईस तारीख से जितना जल्दी करेंगे समझ लीजिए आपके लक्ष्य के उतने नजदीक पहुंचेंगे, ठीक है ना। और किसी को किसी तरह का अगर डाउट लगता है कि जिसको कुछ मुझसे डिस्कस करना है, कुछ पूछना है, तो ये मेरा नाम है, ये मेरा कोड है जिसका आप StudyIQ पर यूज कर सकते हैं कुछ भी परचेज करने के लिए, चाहे पीसीएस का कोर्स, चाहे आईएएस का कोर्स, या कोई बुक वगैरह, कोई मटेरियल वगैरह। ये मेरे लिंक है टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और मेल आईडी, जिसके थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर फॉलो करना पड़ेगा, है कि नहीं? तो ये सारी चीजें इसमें मौजूद है। क्लियर है एवरीबॉडी? और ये टेलीग्राम का बारकोड किसी को अगर यूज करना है तो ये कर सकते हैं। और ध्यान रखना, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे तो टेलीग्राम पर ये जो हम लेक्चर लेते हैं, यही लेक्चर की पीडीएफ आप लोगों को प्रॉपर तरीके से मिल जाती है। एक से दो दिन के अंदर सभी पीडीएफ मिल जाती हैं, ध्यान रखिएगा। जो हमने यहां पर पढ़ाया एक एक चीज, तो रिवीजन भी हो जाएगा आप लोगों का। क्लियर है? अब आ जाते हैं हम सहकारी बाजार की तरफ। सहकारी बाजार का मतलब होता है आपका, ध्यान रखिएगा, होता तो निजी क्षेत्र का ही है, किसानों का, व्यवसायियों का, लेकिन सरकार इसमें उनका रजिस्ट्रेशन देखती है, रजिस्ट्रेशन करती है, अपने नियम कायदे कानून बनाती है, उनके अनुसार इनको चलना पड़ता है, सहकारिता के आधार पर चलता है। और सहकारी बाजार हमारे देश में कृषि विपणन के सबसे बड़े बाजार माने जाते हैं, सबसे बड़ी अथॉरिटी मानी जाती है सहकारी बाजार की। ध्यान रखना, ये सरकार और निजी क्षेत्र के बीच का, निजी क्षेत्र का आपस में एक कंसेप्ट होता है सहकारिता। और जानते हैं सहकारी बैंक वगैरह ही बने हुए हैं, चलाते निजी लोग हैं, लेकिन सरकार के नियम कायदे कानून के अनुसार होता है। सरकार भी उसमें थोड़ा बहुत इंटरप्शन करती रहती है, ठीक है ना। और ये आपके इंडिया में दो बाजार हैं। नंबर एक ध्यान रखिएगा, नेफेड, भारत में कृषि बाजार को लेकर के सबसे बड़ी संस्था है ये।
कृषि बाजार को लेकर के जहां पर मार्केटिंग होती है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट। मूलतः ध्यान रखना, इसका उद्देश्य होता है निर्यात को बढ़ावा देना। किसको? निर्यात को बढ़ावा देने वाली सबसे बड़ी संस्था, यानी कृषक किसानों को सोचिए एक बड़ा मार्केट उपलब्ध कराती है, बड़ा मार्केट यही उपलब्ध कराती है। इसकी फुल फॉर्म है national agri cooperative marketing federation of India limited. गठन हुआ था 2 अक्टूबर 1958 को, हेड ऑफिस दिल्ली में है और यह कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय के तहत आती है, ध्यान रखना। उसी तरीके से एक ट्राइफेड है, ट्राइबल फेडरेशन को लेकर के। ये क्या है? जो आपकी जनजातियां हैं, जनजातीय जो उत्पाद होते हैं, जनजातीय उत्पादों के लिए क्या करती है? एक बाजार उपलब्ध कराती है, बाजार उपलब्धता सुनिश्चित करती है जनजातीय उत्पादों के लिए। भाई जनजातीय लोग बहुत अच्छी अच्छी चीजें बनाते हैं, लेकिन उनका बाजार में माल नहीं बिकता, क्योंकि वो लोकल मार्केट में बेचेंगे उसकी कीमत नहीं मिलेगी उनको। इसलिए राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बाजार इनको उपलब्ध कराना चाहते हैं, जिससे कि उनकी सही कीमत मिल सके और उनका जो जीवन है वो ऊपर उठ सके। सोचिए, इसका गठन हुआ 1987 में, हेड ऑफिस नई दिल्ली, और ये जनजाति मामलों के मंत्रालय के अधीन ही आती है, ध्यान रखना। तो दोनों का उद्देश्य अलग अलग है, ये सभी के लिए है और ये केवल ट्राइबल्स के लिए है। ये आपके दो सहकारी बाजार हैं आपके यहां। क्लियर है एवरीबॉडी? ठीक। अब इसके बाद देखेंगे, एक है आपका प्रत्यक्ष बाजार, डायरेक्ट बाजार। प्रत्यक्ष बाजार क्या होता है कि इसमें सीधे किसान, सीधे किसान अपनी वस्तुओं को, अपनी वस्तुओं को की बिक्री करते हैं। इसमें कोई भी एजेंट नहीं होता, किसानों का अपना समूह होता है और ये अलग-अलग राज्यों में किसानों के अपने समूह बना करके उन्होंने अपना बाजार बना रखा है। जैसे उसका नाम है, आंध्र प्रदेश में इसे रायथू कहते हैं, रैथू भी लिखा हुआ है, इसी को रायथू भी कहा जाता है, ध्यान रखना। रायथू ये किसानों की अपनी एक मंडी है, ठीक है ना। पंजाब हरियाणा में इसे अपनी मंडी कहते हैं, उड़ीसा में कृषक बाजार कहते हैं, महाराष्ट्र में सेतकारी के नाम से है। इनको आप याद कर लीजिए, मैचिंग में क्वेश्चन बन सकता है, सेतकारी क्या है, कैसे है। ओके एवरीबॉडी क्लियर। अब आ जाइए इसके बाद में आपका वायदा बाजार, ध्यान रखिएगा। वायदा बाजार ये ऑनलाइन का कंसेप्ट है। प्रारंभ में ध्यान रखना ये ऑफलाइन था, अब क्या हो गया है, ऑनलाइन, ध्यान रखिएगा। प्रारंभ में कैसा था, अपने शुरुआत में।
शुरुआत में था ये ऑफलाइन, क्योंकि शुरू से हमारे यहाँ कंप्यूटर नहीं था। वर्तमान में अब ये ऑनलाइन हो गया है, वर्तमान में ऑनलाइन हो गया। वायदा बाजार है क्या? वायदा बाजार है एक ऐसा बाजार जहां पर क्रेता और विक्रेता दोनों मिलते हैं, लेकिन ये जो डील होती है दोनों के बीच में वो भविष्य को लेकर के होती है। ध्यान रखना, इसमें वायदा बाजार में इसमें क्या होता है, क्रेता जो खरीदने वाला है और विक्रेता आपस में डील करते हैं। क्यों भाई, आप लोगों ने डील नहीं की क्या किसी के साथ कि हम कल कहां मिलेंगे? वायदा किया है कि नहीं किया कि मैं बन जाऊंगा तो ये करूंगा, है कि नहीं? मैं तुम्हारे लिए करके दिखाऊंगा या दिखाऊंगे? क्यों किए कि नहीं किए? हो सकता अपने आप से भी किया हो, जरूरी नहीं है कि किसी दूसरे के साथ ही किया हो। मम्मी पापा को भी वायदा किया होगा कि पापा चिंता मत करिए, हम बन के दिखाएंगे। तो वही वायदा है। लड़का लड़की ही वायदा नहीं करते दोस्तों, ध्यान रखना, प्रेमी प्रेमिका ही नहीं करते, माँ बाप से भी होता है, भाई बहनों से भी होता है, अपने आप से भी होता है कि मुझे छह महीने के अंदर, एक साल के अंदर मुझे ये करके दिखाना है, ये अपने आप से मुझे वादा है, कमिटमेंट है। तो यही है कमिटमेंट, यानी कि आपस में डील। ये डील हो गई। डील किस चीज को लेकर के? इसमें डील में क्या होता है ध्यान रखिएगा, इस डील में ध्यान रखना वस्तु की मात्रा क्या होती है, निश्चित होती है। मैं अभी समझाऊंगा, समझ लीजिएगा। इसमें वस्तु की जो कीमत होती है वो भी निश्चित होती है, और लेकिन ये डील का क्या होती है, डील का समय भी क्या होता है, निश्चित होता है। यानी कि यह डील भविष्य के लिए होती है, भविष्य के लिए होती है। यानी कि अभी वस्तु कोई पैदा नहीं हुई, लेकिन मैं एक खरीदार हूं, आप एक विक्रेता हैं, या आप खरीदार हैं, मैं एक विक्रेता हूं, ठीक है ना। मेरे खेत में इतनी वस्तुएं होने की उम्मीद है, तो उसमें से कुछ हिस्सा या सभी, जैसी मेरी मर्जी, मैं बेचना चाहता हूं और आप चाहते हैं कि खरीदना। बोला ठीक है, जब फसल कट जाएगी तो आप मुझे 200 कुंटल या 100 कुंटल या 50 कुंटल जो भी अनाज है, गेहूं चावल कुछ भी, ये मुझे इस रेट पर दे दीजिएगा। अगर मैं एग्री हुआ तो मैं आज ही क्या कर लूंगा, आपसे बातचीत कर लूंगा, फाइनल कर लूंगा कि ठीक है भाई, मैं आपको 50 कुंटल इस रेट पर इस समय में उपलब्ध कराऊंगा। तो तीनों चीजें होती हैं, समय, मात्रा और कीमत। ये रेट ध्यान रखना, इतनी क्वांटिटी 50 क्विंटल, और ये रहा समय, जब फसल पैदा हो जाएगी उसके तुरंत बाद ही मुझे आप उपलब्ध करा देंगे, मैं आपको पेमेंट कर दूंगा, बात खत्म। ये आज भी होता है, एडवांस देना आज भी डील करते हैं, लेकिन आज हम जो आपस में डील करते हैं उसकी कहीं कोई लिखा पढ़ी नहीं करते, वहां पर कोई विटनेस नहीं होता है। कर तो लेते हैं लेकिन विटनेस नहीं होता, ध्यान रखें। लेकिन ये बाजार में ऐसा होता था, शुरू से होता था। तो हम चाहते थे कि जो बड़े व्यवसायी हैं, बड़ी कंपनियां वाले हैं, बड़ी बड़ी फर्म जिनकी हैं, जो ब्रेड बनाते हैं, बिस्किट बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं, उनको बड़ी मात्रा में कृषि उत्पादों की जरूरत पड़ती है। तो वो क्या चाहते हैं कि वो बाजार के उतार चढ़ाव से मुक्ति चाहते हैं। वो चाहते हैं कि अभी खरीद लो, बाद में देखा जाएगा कीमत ज़्यादा होगी या कम होगी, ठीक है ना। पता चला कि बाजार में बाद में जाकर के 3 महीने बाद, 4 महीने बाद जब फसल कट के बिकी तो पता चला कीमत बढ़ गई, तो तो खरीदने वाले को नुकसान है कि नहीं, और कीमत घट गई तो समझ ही सकते हो क्या क्या है। तो ऐसी कंडीशन में दोनों लोग, क्रेता और विक्रेता, भविष्य के बाजार के उतार चढ़ाव से मुक्ति चाहते हैं, इसलिए ये डील करते हैं। आज भी वही करते हैं, बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन ये बाकायदा रजिस्टर्ड होता था पूरी तरीके से पहले। इसी चीज को कहीं भी कोई भी व्यक्ति किसी के साथ कोई गड़बड़ ना करे, ध्यान रखना, इसमें किसी भी तरीके का कोई गड़बड़ ना करे, इसी के लिए सरकार ने क्या किया था, ध्यान रखना, इसको सही से, इस बाजार को सही से विनियमित करने के लिए, विनियमित करने के लिए एक कानून बनाया गया, जिसे हम क्या कहते हैं, वायदा बाजार अधिनियम नंबर 1। क्या बनाया गया? वायदा बाजार अधिनियम बनाया गया 1956, ये रहा, सॉरी छप्पन नहीं बावन, सॉरी 52, छप्पन तो उसका था 1952। सोचिए, देश की आजादी के बाद जैसे ही प्रथम पंचवर्षीय योजना शुरू हुई, भारत सरकार ने वायदा बाजार अधिनियम बना दिया कि भाई इसके लिए नियम कायदे कानून बना दिए गए। कानून बना दिया गया कि ठीक है, सभी लोग किसान आपस में बातचीत करेंगे, व्यापारी लोग जो हैं जिनको माल चाहिए किसी से भी खरीदना बेचना है इसके अनुसार खरीदेंगे, भविष्य में जो खरीदना बेचना है, अभी जो खरीदना बेचना है सीधे मंडी चले जाइए, ठीक है ना, वो करिए। और इस कानून को लागू करने के लिए, इस कानून को लागू कैसे किया जाए, तो लागू करने के लिए एक आयोग बनाया गया जिसे हम क्या कहते हैं, वायदा बाजार आयोग। वायदा बाजार आयोग।
यह कानून बनाया गया, ठीक है ना, जो इसको लागू करेगा। कब बनाया गया? उसके एक साल बाद 1953 में यह बनाया गया। क्लियर एवरीबॉडी? ठीक है ना। और जब यह लागू कर दिया गया तो सोचिए उसके बाद में 2015 में इस वायदा बाजार आयोग को, यहीं पर नोट कर लीजिएगा दोस्तों, वायदा बाजार आयोग को 2015 में सरकार ने इसको सेबी में विलय कर दिया। क्या कर दिया? सेबी में विलय। यानी कि अब वायदा बाजार आयोग नहीं है, अब जो कुछ भी आपका वायदा बाजार, फॉरवर्ड मार्केट इंग्लिश में क्या कहते हैं, इसी को फॉरवर्ड मार्केट भी कहते हैं, फॉरवर्ड मार्केट इसी को कहते हैं। ध्यान रखिएगा, फॉरवर्ड हो सकता है लिखा हुआ आ जाए फॉरवर्ड के नाम से ही, तो यही है, यानी कि ऐसा बाजार जहां पर किसान और खरीदार दोनों मिलते हैं, दोनों अपनी एक कीमत तय करते हैं, दोनों भविष्य में खरीदने के लिए एक मात्रा तय करते हैं, कीमत तय करते हैं, समय तय करते हैं, ठीक है ना। उसके लिए सरकार ने कानून बनाया और कानून को लागू करने के लिए आयोग बनाया जो इस तरह की सारी चीजों को देखेगा, ठीक। और उसके बाद में क्या हुआ, इस कानून, इस आयोग को सरकार ने सेबी में विलय कर दिया कि भाई अब सेबी देख लेगा, अलग-अलग आयोग की बनाने की जरूरत नहीं है। मेरी बात समझ में आ गई नहीं आ गई? अब इसके अंतर्गत कंडीशन ये हुई कि ये बैठ के बातचीत कहां करेंगे, कैसे करेंगे भाई, किसान और व्यवसायी जो हैं आपस में बातचीत कहां करेंगे? तो इसके लिए सबसे पहले क्या बनाए गए, कमोडिटी एक्सचेंज बनाए गए, जहां वस्तुओं की अदला बदली होगी। ये सब भविष्य के लिए बाजार था, ये ध्यान रखना। वायदा बाजार जो है इन्हीं को हम क्या कहते हैं, इन्हीं को कमोडिटी एक्सचेंज भी कहते हैं। क्या कहते हैं? कमोडिटी। कमोडिटी मतलब वस्तु, और एक्सचेंज जहां अदला बदली होती है। लेकिन ये अदला बदली भविष्य के लिए होगी। अभी अगर खरीदना बेचना है तो मंडी में चले जाइए, आपको अगर अभी खरीदना बेचना है तो मंडी में चले जाइए, और भविष्य में बेचना है तो कमोडिटी एक्सचेंज में आ जाइए, ठीक है ना, ध्यान रखना। और भारत में इतने कमोडिटी एक्सचेंज बनाए गए हैं, <coughs> ध्यान रखना। सबसे पहला कमोडिटी एक्सचेंज बनाया गया 1953 में, एस डेरिवेटिव एक्सचेंज अहमदाबाद, ये अहमदाबाद में। National multi commodity exchange NMCE कहते हैं, ये भी अहमदाबाद में बनाया गया 1999 में। National board of trade Mumbai बनाया गया। National commodity and derivative exchange ये भी बनाया गया मुंबई में।
मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज ये आपका अहमदाबाद में बनाया गया, इंडियन कमोडिटी एक्सचेंज गुड़गांव में बनाया गया, यूनिवर्सल कमोडिटी एक्सचेंज मुंबई में बनाया गया 2010 में। ये आपके कमोडिटी एक्सचेंज हैं। अब इनमें जाकर के आप ऑनलाइन भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। पहले ये ऑफलाइन था, अब ऑनलाइन भी हो गया। तो सोचिए सबसे पहले कौन सा बना, एस, फिर कौन सा बना, ये रहा आपका, इसको कहते हैं एन एम सी ई, ध्यान रखना, इसको कहते हैं एन बी ओ टी, ठीक है ना, इसको कहते हैं एन सी डी ई एक्स, इसे कहते हैं एम सी एक्स, इसे कहते हैं आई सी एक्स और इसे कहते हैं यू सी एक्स। ये रहे, इनको आप याद कर लीजिए। ये कहां कहां बने हैं वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मोस्टली अहमदाबाद, इंदौर, गुजरात, अहमदाबाद, इंदौर, मुंबई और गुड़गांव में, ये चार, मुंबई चार में ये सब बने हुए हैं। बस क्लियर है। तो इनमें क्या होता है, इनमें किसी में भी जाकर के आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अपनी वस्तु के बारे में बता सकते हैं, ठीक है ना। और बताने के बाद में जिसको खरीदना है वो आपकी बोली लगाएगा, आप अपना तय कर लीजिए, बात खत्म हो गई। अब उसमें क्या है कि इसमें जो आपका रजिस्ट्रेशन चार्ज है वो आपको देना पड़ेगा, जैसे एजेंट को देते हैं थोड़ा सा इसमें भी देना पड़ेगा। बेचेंगे तब भी और खरीदेंगे तब भी, दोनों लोगों से सरकार इसमें क्या करती है, क्या करेगी, थोड़ा सा आपसे रजिस्ट्रेशन चार्ज लेगी, दोनों की डील करवाएगी, ठीक है ना। और जब डील फाइनल हो जाएगी, जब इसको बेचने की बारी आएगी तो पेमेंट इसी के पास आएगा और इसी से होते हुए आप तक पहुंचेगा। ध्यान रखना, पेमेंट इन्हीं के अकाउंट में आएगा और यहीं से आपके पास पहुंचेगा। आपको क्या करना है, जैसे डील हो जाएगी फाइनल कि गेहूं हो गया या चावल पैदा हो गए, उसके बाद आपको ट्रक में लदवाना है और उनको छोड़ देना है। ये इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस रहती हैं कि ट्रक का भाड़ा कौन देगा, ठीक है ना, वो सब इसमें रहता है, कौन पहुंचाएगा और कौन नहीं पहुंचाएगा, जिसे लेना होगा ले जाएगा, वो सब इसमें फिक्स रहता है। क्लियर है? तो ये आपके आपके इस समय क्या चल रहे हैं, सारे के सारे कमोडिटी एक्सचेंज काम कर रहे हैं, ठीक है ना। ओके एवरीबॉडी क्लियर? तो उनको ध्यान रखिएगा, यहां पर कृषि वस्तुओं का लेन देन किया जाता है, ठीक है। तो ये आपके सारे के सारे बाजार हैं। ये पहले केवल ऑफलाइन था, बाकी सब आपके ऑनलाइन हो गए। अब तो खैर सभी ऑनलाइन है। ये भविष्य का बाजार है, बस इतना समझिए। आज ही हम डील कर रहे हैं फ्यूचर के लिए। ये आपके अब तक के टॉपिक हैं। अब इसमें हम लोग देखते हैं क्वेश्चंस, क्या-क्या क्वेश्चंस अब तक पूछे गए हैं उनको देख लीजिएगा।
पहला क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय कृषि बाजार स्कीम, राष्ट्रीय कृषि बाजार योजना को क्रियान्वित करने का क्या लाभ है? 2017 में क्वेश्चन पूछा गया, क्या लाभ है, सोचिएगा। ई नेम परियोजना का, इलेक्ट्रॉनिकली नेशनल agriculture मार्केट का, यह कृषि वस्तुओं के लिए सर्व भारतीय इलेक्ट्रॉनिक व्यापार पोर्टल है, नंबर एक। नंबर टू, यह कृषकों के लिए राष्ट्रीय बाजार सुलभ कराता है जिसमें उत्पाद की गुणवत्ता के अनुरूप कीमत मिलती है। जैसी आपकी क्वालिटी वैसी आपकी कीमत। उपरोक्त कथनों में से सत्य कथन की पहचान कीजिए। केवल एक, केवल एक और दो, केवल तीन और उपरोक्त में से कोई नहीं। वो केवल दो, उपरोक्त में से कोई नहीं। बताइए कौन सा सही है, बताइए। आंसर दोनों, क्योंकि दोनों ही कथन बिल्कुल सही है। जैसी आपकी वस्तु वैसी आपकी कीमत, और पूरे बाजार में से, पूरे भारत में से बोली लगेगी, जहां से चाहो वहां बेच सकते हो। लेकिन यह तुरंत बेचने वाला बाजार है। अगर यही चीज होती तो सोचिए वायदा बाजार होता, फॉरवर्ड मार्केट होता, कमोडिटी एक्सचेंज होता, तो फ्यूचर के लिए बोली लगती फिर वो कि चार महीने बाद के तीन महीने बाद बेचेंगे, है कि नहीं। दूसरा NAFED, नेफेड, उन्नीस सौ पचानवे क्वेश्चन पूछा गया, संबंधित है किससे? पशुपालन से, ईंधन की बचत से, कृषि के विपणन से, कृषि के उपकरण से। ये तो आप बता ही सकते हैं क्या है एनएफएड। कृषि विपणन यानी कृषि के बाजार से संबंधित एक संस्था है, यह मैं आपको बता चुका हूं। क्लियर है? तीसरा, राष्ट्रीय स्तर पर कृषि विपणन सहकारिताओं का शीर्ष संगठन है। 2007 में क्वेश्चन पूछा गया है, कृषि विपणन सहकारिताओं का सबसे बड़ा संगठन, ध्यान रखिएगा, सहकारिता का FCI, NAFED, national cooperative union, राष्ट्रीय कृषि विपणन परिषद। बताइए, सोचिएगा, ध्यान रखना यहां पर सहकारिता का, और सहकारिता का यहां पर कौन है? केवल नेफेड है, बाकी सब आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं। ये कोऑपरेटिव यूनियन, ये केवल यूनियन है, बाकी इसका बाजार से कोई लेना देना नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो नेफेड आपका सबसे शीर्ष संगठन है सहकारिता का, ठीक। और इसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में कृषि उत्पादों के बाजार को किसके अधीन विनियमित किया जाता है? बता दीजिए। कृषि बाजारों को, कृषि उत्पादों के बाजार को किसके अधीन, कौन से एक्ट के अधीन विनियमित किया जाता है? आवश्यक वस्तु अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे, राज्यों द्वारा अधिनियमित कृषि उत्पाद विपणन समिति, इसे क्या क्या है ये?
APMC अधिनियम 1956, कृषि उत्पाद अधिनियम 1937, खाद्य उत्पाद आदेश 1965 और मांस एवं खाद्य उत्पाद आदेश 1973। बताइए किसके तहत आपके कृषि उत्पादों के बाजार को रेगुलेट किया जाता है? कौन सा कानून है जिससे कृषि के बाजार रेगुलेट करते हैं? आंसर बी, ये रहा। समझ में आ गया? तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं माय डियर, ये ध्यान रखिएगा। इससे बाजार से संबंधित अभी तक यही क्वेश्चन पूछे गए हैं। मैंने पढ़ा पूरा दिया है, किसी भी तरीके के मार्केट को पढ़ा दिया है, आप आराम से उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। एवरीबॉडी क्लियर? इतना ध्यान रखिएगा। और ये मेरा कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट डिटेल है, जिसके थ्रू आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं, कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कोई भी जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। और ये मेरा कोड है, इस कोड का इस्तेमाल करना मत भूलिएगा अगर आप StudyIQ ऐप से कुछ भी परचेज करते हैं तो, ठीक है ना। चलिए, thank you very much, all the best, have a nice day all of you guys. बस एक चीज ध्यान रखिएगा, अच्छे से पढ़िए, ढंग से पढ़िए और अपनी सफलता के लिए पढ़िए।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.